आज हम बात करेंगे ELEPHANT RESERVES के बारे में। सो, ये है official website government of India की। इसको बोलते हैं NV centre on wildlife and protected areas. ठीक है, ये hosted by wildlife institute of India है। देखते हैं ELEPHANT RESERVES के बारे में। सो द इंडियन एलिफेंट, जिसका Scientific Name है Elephas maximus, occurs in central and southern western Ghats, northeast India, eastern India and northern India, and in some parts of southern peninsular India. It is included in Schedule 1 of Wildlife Protection Act 1972. तो WLP के भी शेड्यूल 1 में आता है ये, और अपेंडिक्स 1 में आता है साइटिस के, राइट। W, WLP और साइटिस दोनों के अपेंड, अ, फर्स्ट कैटेगरी में आता है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में और साइटिस के अपेंडिक्स 1 में, right. And it occurs in 16 of the 28 states in the country. Elephant Project was launched by the government of India in year 1992 में एलिफेंट प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था और 28 में से 16 स्टेट्स में एलिफेंट मिलते हैं, राइट। 28 में से कितने? 16 स्टेट में मिलते हैं एलिफेंट्स, ठीक है। और ये लॉन्च हुआ था as a centrally sponsored scheme. तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम का मतलब है कि जो मेजर फंडिंग है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से आएगी, ठीक है, और उससे कम लेवल की जो फंडिंग रहेगी वो स्टेट गवर्नमेंट की रहेगी, ठीक है। अब इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, अ, एलिफेंट प्रोजेक्ट के, जो आपका शुरू हुआ था 1992 में। इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं to protect elephants, their habitat and corridors, ठीक है। बेसिकली कॉरिडोर्स क्या होता है, एलिफेंट कॉरिडोर्स, एलिफेंट क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं एक एरिया से दूसरे एरिया में भोजन के लिए, क्योंकि इतना बड़ा जानवर है, एक जगह ही रह के तो उसके लिए सफिशिएंट नहीं होगा भोजन। तो जिस रास्ते से वो मूव करते हैं ना, तो एक उनका पैटर्न रहता है, उसी रास्ते से वो दोबारा लौटेंगे, उसी रास्ते से जाएँगे, तो उसको कॉरिडोर बोलते हैं। ये वाइल्ड लाइफ एनिमल्स में कॉमन है, जैसे टाइगर हो गया, आपका एलिफेंट हो गया, और दूसरे जो बड़े जानवर हैं, ठीक है। इसके अलावा दूसरा ऑब्जेक्टिव है to address issues of man animal conflict, और तीसरा है welfare of the captive elephant से इंपॉर्टेंट है। मतलब ये जनरली हमको नहीं लगेगा कि अच्छा ऐसा भी है, पर जो कैप्टिव एलिफेंट है उसके भी वेलफेयर को इंक्लूड करा गया ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोजेक्ट एलिफेंट में, ठीक है, जो 1992 में स्टार्ट हुआ था। तो MOEFCC provided the financial and technical support to major elephant range states in the country through project elephant, ठीक है। अब इसके लिए एक रिपोर्ट आई थी, वो आप देख सकते हो इस वेबसाइट पे जाके डाउनलोड करके। हम यहाँ पे बात कर लेते हैं एज ऑफ नवंबर 2022 कितने नोटिफाइड ELEPHANT RESERVES हैं इंडिया में, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे जूम कर दे रहा हूँ ताकि हम देख पाएँ। अभी हमारे पास 33 ELEPHANT RESERVES हैं एज ऑफ नवंबर 2022, जो ऑफिशियल डाटा गवर्नमेंट की वेबसाइट कहती है, ठीक है।
तो अभी हम इसको देखेंगे। मैं यहाँ पे जस्ट कुछ चीज़ें इसको जूम करने के लिए हाइड हो जाएंगी, तो कोई नहीं, उससे हमें इतना ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है, जस्ट देख लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला स्टेट है जिसकी हम बात करेंगे वो है आपका आंध्र प्रदेश, राइट। तो आंध्र प्रदेश में आपका है रायला एलिफेंट रिजर्व। इसको हम कैसे याद रख सकते हैं? रायलसीमा डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश में, तो Rayala elephant reserve Andhra Pradesh. Then Kameng elephant reserve, Kameng सबको पता है अरुणाचल में, तो Arunachal Pradesh. South Arunachal elephant reserve, ये भी अरुणाचल प्रदेश। तो रायला आंध्रा, कामेंग और साउथ अरुणाचल अरुणाचल में। देन सोनितपुर, डिहांग पटकई, डिहांग पटकई जगह है असम में, ठीक है, सोनितपुर भी जगह है असम में। देन काजीरंगा, कार्बी एंगलोंग, ये भी असम में है। देन धनसिरी लुंगडिंग, धनसिरी रिवर है असम में। चिरांग रिपू असम, ठीक है। तो सोनितपुर, डिहांग पटकई, काजीरंगा एंगलोंग, धनसिरी, चिरांग रिपू, ये आपके कहाँ पर है? आसाम में। तो आसाम में टोटल पांच एलिफेंट रिजर्व हो गए, सोनितपुर, डिहिंग पटकई, काजीरंगा अंगलोंग, धनसिरी लुडविंग और चिरांग रिपू। इसमें सिर्फ चिरांग रिपू है जो आपको अच्छे से याद करना पड़ेगा, बाकी सब आपको याद आ जाएगा क्योंकि ये सुने हुए नाम है, ठीक है। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में दो एलिफेंट रिजर्व हैं, एक है बादल खोल, बादल खोल, ठीक है, बादल खोल तामोर पिंगला, बादल खोल तामोर पिंगला छत्तीसगढ़, और दूसरा है लेमरू, लेमरू भी छत्तीसगढ़ में है। तो दो कौन कौन से? बादल खोल तामोर पिंगला एंड लेमरू छत्तीसगढ़। बादल खोल तामोर पिंगला लेमरू छत्तीसगढ़, ठीक है। छत्तीसगढ़ में बहुत अच्छे से बारिश होती है क्योंकि बहुत जंगल है, तो बादल एकदम खोल के बारिश करते हैं वहां पे। तो बादल खोल छत्तीसगढ़, बादल खोल टामोर पिंगला छत्तीसगढ़, और दूसरा बच गया लेमरू, लेमरू रटना पड़ेगा, लेमरू एलिफेंट रिजर्व छत्तीसगढ़, ठीक है। आगे बात करते हैं झारखंड। झारखंड में सिर्फ एक ही है, तो झारखंड में सिंहभूम नाम की जगह है, तो सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व झारखंड, ठीक है। अब कर्नाटका का बहुत सिंपल है क्योंकि मैसूर और डांडेली दोनों वहीं पे ये जगह लोकेटेड, तो मैसूर कर्नाटका, डांडेली अंशी एक रिजर्व भी है वहाँ पे, तो डांडेली भी Karnataka, Mysore Dandeli Karnataka. Then comes Wayanad. So Wayanad is in Kerala, सबको पता है वायनाड केरला में। देन नीलांबूर भी केरला में जगह है, अनामुडई केरला में है, और पेरियार तो केरला में है ही। तो चार ELEPHANT रिजर्व है केरला में, Wayanad, Nilambur, Anamudi, Periyar. Then let's talk about Garo hills, जो कि आपका नॉर्थ ईस्ट में मेघालय में पड़ता है, ठीक है। तो गारो हिल्स मेघालय में है ना, गारो खासी जयंतिया, तो वो गारो हिल्स जो है वो एक एलिफेंट रिजर्व भी है मेघालय में। देन इंटांकी और सिंगफान, ये काफी टाइम से न्यूज में भी है, इंटांकी और सिंगफान। इंटांकी सिंगफान ये कहाँ पर है? नागालैंड में। इंटांकी सिंगफान नागालैंड, इंटांकी सिंगफान नागालैंड।
देन है आपका मयूरभंज, महानदी और संबलपुर। देखो ये तीनों उड़ीसा के ही नाम है, मतलब उड़ीसा में आने वाली जगह के नाम है और वहाँ की रिवर के नाम है, तो बस ये तो याद हो ही जाएगा। मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, महानदी रिवर है उड़ीसा में, संबलपुर जगह है उड़ीसा में, तो बस मयूरभंज, महानदी, संबलपुर उड़ीसा में क्या है, एलिफेंट रिजर्व। देन तमिलनाडु की बात कर लेते हैं। तमिलनाडु में पांच एलिफेंट रिजर्व है, नीलगिरी, कोयम्बटूर, अनामलाई, श्रीविल्लीपुट्टूर और अगस्तमलाई। अब इसमें देखो नीलगिरी, कोयम्बटूर, अनामलाई और अगस्तमलाई, ये तो पता ही है सबको कि तमिलनाडु में ये जगह है। देन श्रीविल्लीपुट्टूर, ये रटना पड़ेगा आपको, श्रीवल्ली वो सॉन्ग था ना, ऐसे रट लो कैसे भी, श्रीविल्लीपुट्टूर तमिलनाडु, श्रीविल्लीपुट्टूर तमिलनाडु, श्रीविल्लीपुट्टूर तमिलनाडु। उत्तर प्रदेश में बहुत सिंपल है, उत्तर प्रदेश एलिफेंट रिजर्व, और दूसरा है उत्तर प्रदेश में तो तराई वाला रीजन है, तराई एलिफेंट रिजर्व, ठीक है। उत्तराखंड में एक ही है शिवालिक एलिफेंट रिजर्व। वेस्ट बंगाल में देखो, अच्छा वेस्ट बंगाल और उड़ीसा में ध्यान देना, उड़ीसा में क्या है, मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व, ठीक है, पर आपका वेस्ट बंगाल में है मयूर झरना एलिफेंट रिजर्व, ठीक है, और ईस्टर्न दुआर एलिफेंट रिजर्व है आपका वेस्ट बंगाल में, राइट। तो ये हमने बात कर ली पूरे एलिफेंट रिजर्व्स की, ठीक है। अब आप comment में मुझे बताना कि सबसे लार्जेस्ट एलिफेंट रिजर्व कौन सा है, ये सारे एलिफेंट रिजर्व में जिनकी अभी हमने बात करी। वैसे अगर हम इस लिस्ट में भी देखें तो 5405 किलोमीटर का शिवालिक एलिफेंट रिजर्व है, उससे ज़्यादा कुछ दिख रहा है क्या? 5000 से ज़्यादा आई थिंक नहीं है। हाँ, 6724 कर्नाटका में मैसूर एलिफेंट रिजर्व है, इससे भी ज़्यादा देखें हम्म, नहीं, और कोई नहीं है। तो सबसे बड़ा आपका कर्नाटका में है, 6724 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ मैसूर एलिफेंट रिजर्व, और सेकंड नंबर मतलब उसके बाद बाकी हैं, पर सबसे लार्जेस्ट आपका कर्नाटका में है Mysore elephant reserve. So thank you, thank you.